नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Divya baby life में। आज हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी के दूसरे तिमाही में बॉडी में कौन से ऐसे बदलाव आते हैं जिन्हें देखकर आप अनुमान लगा सकते हो होने वाली संतान एक लड़का है या फिर एक लड़की है। वैसे तो ये जो बदलाव आपको बॉडी में नज़र आते हैं पूरी प्रेगनेंसी में नज़र आते हैं, एक से लेकर नौ महीने में, क्योंकि प्रेगनेंसी जो जर्नी है ना बदलावों की ही जर्नी है कि पहले महीने में कुछ और बदलाव होता है, दूसरे महीने में कुछ और बदलाव होता है। तो इन्हीं बदलावों के आधार पर आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि कौन से ऐसे symptom होते हैं जिन्हें देखकर आप अनुमान लगा सकते हो होने वाली संतान लड़का है या फिर एक लड़की है। स्टार्टिंग के डेज़ में 80 परसेंट महिलाओं को मोस्टली प्रेगनेंसी में वॉमिटिंग, नोजिया, मॉर्निंग सिकनेस, चक्कर आना, नींद ना आना, थकावट फील होना, भूख ना लगना, ये चीज़ें होती हैं क्योंकि उस टाइम पर भ्रूण बन रहा होता है, बनता नहीं है पूरा। जब तीन महीने क्रॉस हो जाते हैं, चौथा महीना शुरू हो जाता है तो भ्रूण परफेक्टली बन जाता है, यानी कि जननांग पूरा बन चुका होता है, लड़का है या लड़की वो चीज़ बन चुकी होती है। तो ऐसा माना जाता है पाँचवें महीने से जो बॉडी में बदलाव देखने को मिलते हैं, लड़कियों के टाइम पे वो कुछ अलग होते हैं बदलाव, लड़कों के टाइम पे वो कुछ अलग होते हैं बदलाव। तो कौन से वो बदलाव हैं जो कि आपको पाँचवें, छठे, सातवें महीने में दिखेंगे, जिसे देखकर आप क्लू यानी कि अंदाज़ा लगा सकते हो लड़का है या आपके pet mai ladki है। क्यूरियोसिटी क्योंकि प्रेगनेंसी में खासकर होती है, प्रेगनेंसी के लास्ट ट्राइमेस्टर में कि मेरे क्या होगा, लड़का या लड़की कब होगा, ये चीज़ों की क्यूरियोसिटी खासकर बढ़ती है जब प्रेगनेंसी में आपकी डिलीवरी होने वाली होती है, कुछ ही टाइम रहता है। तो अगर आपकी क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा है तो इस वीडियो को देख के आपकी क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा कम हो सकती है, क्योंकि जो symptom आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेरे केस में ये symptom बिल्कुल सटीक थे और मुझको बेबी बॉय हुआ। नंबर वन, देखिए स्टार्टिंग में ना मोस्टली भूख कम लगती है, खाना खाने का मन नहीं करता, स्मेल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहती है क्योंकि वॉमिटिंग आती आई जाती है बार बार और खाना डाइजेस्ट नहीं होता तो भूख मतलब अपने आप ही भूख कम हो जाती है। लेकिन जब चार महीने कंप्लीट होते हैं तो जो स्मेल की प्रॉब्लम है, वॉमिटिंग की प्रॉब्लम है, नोजिया की प्रॉब्लम है, वो मोस्टली महिलाओं की ठीक हो जाती है। ठीक है, अगर वॉमिटिंग ठीक हो गई है, भूख आपकी बढ़ चुकी है, जैसे आप सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग उठते हो तो आपका मन करता है कुछ ना कुछ खाने को मिल जाए, उसके बाद हम काम करना शुरू करेंगे घर का। तो अगर ऐसा कुछ भी आपके केस में हो रहा है कि सुबह उठते ही नहा नहाने के बाद कुछ खाने का मन करता है, क्रेविंग होती है मुझे कुछ जल्दी से खाने को मिल जाए, मुझे भूख लग रही है, क्योंकि एक से लेकर तीन महीने में तो भ्रूण बनता है। जब भ्रूण अच्छे से विकास हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तो बच्चे को आगे विकास करने के लिए एनर्जी चाहिए। एनर्जी किससे मिलेगी? जब आप खाना पीना खाओगे। तो ऐसा बोला जाता है लड़के के टाइम पे भूख ज़्यादा लगती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा सुबह उठते ही क्रेविंग होती है खाना खाने की, मुझे कुछ मिल जाए खाने को, वो चीज़ खा लेते हो, तो आपको चांसेस में, में ज़्यादातर बेटा होने की होती है। वहीं अगर आपको देखिए स्टार्टिंग में जैसे नोजिया की प्रॉब्लम है कि स्मेल आ रही है बहुत ज़्यादा, खाना खाने का मन नहीं कर रहा, भूख बहुत कम है, खाना डाइजेस्ट नहीं हो रहा, वो सेम प्रॉब्लम आपकी बस थोड़ी बहुत कम हो जाती है, बट प्रॉब्लम सेम रहती है कि खाना खाने का मन नहीं करना, चिड़चिड़ा सा रहना मन आपका, खाने को देखकर भूख कम हो जाना, मतलब क्रेविंग नहीं हो रही कि मुझे कुछ खाना है, मुझे भूख लग रही है, वैसी वाली भूख नहीं लगती है। तो ये सिम्टम एक लड़की होने के होते हैं कि खाने का मन नहीं करना पाँचवें महीने में आके, क्योंकि मोस्टली जो प्रॉब्लम होती है वॉमिटिंग की, नोजिया की, भूख कम लगने की, तीन महीने तक ही रहती है, चौथे महीने से धीरे धीरे ये प्रॉब्लम ख़त्म होने लग जाती है। बट जिन महिलाओं की ये प्रॉब्लम नौवें महीने तक बनी रहती है उनको अधिकतर बेबी गर्ल ही होती है। इसके साथ साथ दूसरा साइन बात करते हैं स्मेल की प्रॉब्लम। देखिए प्रेगनेंसी में ना ये चीज़ मेरे साथ दोनों ही केस में थी कि मेरी स्मेल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, यानी कि कहते हैं ना नाक में जो स्मेल होती है ये चीज़ें बढ़ जाती हैं। कई महिलाओं को देखा होगा प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा स्मेल आती है, आटे से, दूध से, घी से, अंडे से, मतलब किसी से भी आ सकती है वो। जैसे तड़का लगा रहे हो तेल से, पराठा बना रहे हो, तल रहे हो पराठा, तो उससे स्मेल। तो अगर ऐसा कुछ आपको प्रेगनेंसी के पाँचवें छठे महीने में भी होता है ना कि कुछ भी आप तड़का लगा रहे हो या कोई फ्राई चीज़ बना रहे हो तो आपके मुंह में पानी आ रहा है और स्मेल बहुत ज़्यादा गंदी लग रही है, तो ये निशानी एक लड़का होने की होती है। वहीं ये स्मेल की प्रॉब्लम आपको बिल्कुल भी नहीं है तो ऐसा बोला जाता है कि आपको लड़का लड़का नहीं लड़की होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। मोस्टली महिलाओं को देखा गया है कि ना नाक की जो पावर होती है यानी कि स्मेल की पावर बढ़ जाती है जिन महिलाओं को बेबी बॉय होता है, और वहीं जिन महिलाओं को बेबी गर्ल होती है उनकी प्रेगनेंसी में नाक पहले से मोटी दिखना शुरू हो जाती है। आप ये चीज़ शीशे में देख सकते हो, प्रेगनेंसी के एक से लेकर तीन तिमाही में नाक आपकी नॉर्मल रहती है, लेकिन जिन महिलाओं की बॉडी में नाक पे फैट आ जाता है, जैसे नाक फूल जाती है, नाक आपको पहले से मोटी मोटी लगेगी, तो उनको मोस्टली लड़की होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये अगर आपकी प्रेगनेंसी की पाँचवीं यानी छठा महीना या सातवां महीना चल रहा है तो अपनी प्रेगनेंसी का आप शीशे में देखकर देखिएगा कि पहले से नाक में कुछ बला, मतलब बदलाव है। अगर बदलाव है तो आपको मे बी लड़की हो, नहीं है बदलाव, कोई फ़र्क नहीं पड़ा नाक में, तो आपको लड़का होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ये बहुत सारे केस में ऐसा देखा गया है जिनको बेबी गर्ल हुई है उनकी नाक थोड़ी सी फैल जाती है, थोड़ी सी मोटी हो जाती है, लेकिन आफ्टर डिलीवरी वो नाक फिर से वैसी हो जाती है जैसी प्रेगनेंसी से पहले थी। तीसरा सबसे मोस्ट बदलाव आता है आपको प्रेगनेंसी में। देखिए यूँ तो बदलाव सबको आता है प्रेगनेंसी में, किसी का अलग होता है किसी का अलग होता है, क्योंकि सबकी बॉडी के हार्मोन्स एक जैसे नहीं होते, सबके अलग अलग होते हैं। लेकिन ये जो बदलाव होता है ना लड़की के टाइम पे कुछ अलग होता है खाने को लेकर। ऐसा बोला जाता है प्रेगनेंसी में अगर आपको जो चीज़ें पसंद आती है खाने में लड़कियों वाली, जैसे आइसक्रीम है, चॉकलेट है, नूडल्स हैं, खासकर लड़कियों को ना ये चीज़ें बहुत सारी पसंद आती हैं कि मुझे मीठी चीज़ चाहिए, आइसक्रीम, कुल्फ़ी, अगर ऐसी कुछ चीज़ें पसंद आ रही हैं जैसे लीची, जिनका मतलब मेन जो रोल होता है जेंडर का वो लड़कियों की तरह होता है। जैसे सब्जी में आपको घिया, तोरी ये चीज़ें पसंद आ रही हैं, लीची और मूली ये चीज़ें पसंद आती हैं तो बोलते हैं कि आपको लड़की होने के चांसेस होते हैं। जैसे आपको लड़के के टाइम पे ऐसा होता है कि आपको कद्दू पसंद आएगा, पेठा पसंद आएगा, सेब, केला, अनार, ये चीज़ें पसंद आएंगी जिनका जेंडर से लड़का माना जाता है। तो ऐसा कोई symptom अगर है कि आपको जो चीज़ें अट्रैक्ट कर रही हैं, टेस्टी लग रही हैं, वो ज़्यादातर लड़कियों को पसंद होती है, तो माना जाता है आपको बेबी गर्ल होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। वहीं अगर ऐसी चीज़ें पसंद आती हैं जो कि लड़कों को ज़्यादा पसंद होती है, तो आपको चांसेस बेबी बॉय होने के अधिकतर होते हैं। वैसे तो देखिए मीठा और तीखा ये ज़्यादातर प्रेगनेंसी में इसलिए खाने को होता है क्योंकि बॉडी में कोई ना कोई कमज़ोरी होती है, वीकनेस होती है, जिस करके कई बार मीठा खाने का मन करता है, कई बार तीखा खाने का मन करता है। लेकिन ऐसा देखा गया है जिन महिलाओं को ज़्यादातर अधिकतर चटप मतलब चटपटी चीज़ें खाती हैं, तीखा खाती हैं, उनको मोस्टली मे बी बॉय होता है। और वहीं जिन महिलाओं को मीठी चीज़ों की क्रेविंग होती है, ज़्यादातर चॉकलेट, आइसक्रीम, कुल्फ़ी, मीठा मतलब मीठे में कुछ भी, लड्डू, तो बोला जाता है उनको बेबी गर्ल होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। बाकी सबके हार्मोन एक जैसे नहीं होते, हर एक प्रेगनेंसी अलग होती है, हर एक बेबी के क्योंकि हार्मोन्स अलग है, हर एक बेबी का अपना ही जेंडर अलग होता है, तो हार्मोन्स भी अलग होते हैं, इस करके सबका खाने का तरीका, सोने का तरीका अलग होता है। अब बात करते हैं, स्मेल भी हो गया, भूख भी हो गई, इसके साथ साथ आपको क्या चीज़ें प्रेगनेंसी में पसंद आ रही हैं। ऐसा बोला जाता है जैसे आप कहीं शॉपिंग करने भी जा रहे हो ना, लड़कियों की ड्रेस से ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हो तो आपको लड़की होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। वहीं आपको लड़के की ड्रेस ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही है, आपका मन कर रहा है कि बहुत अच्छी लग रही है ये ले लूँ, तो बोला जाता है आपको बेबी बॉय होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसके साथ साथ पांचवें symptom की बात करते हैं, बहुत ही सटीक symptom है। बेबी गर्ल के टाइम पे ना ये चीज़ आपको देखने को ज़रूर मिलेगी कि आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा फैट गेन हो जाएगा। फैट इन द सेंस, देखिए कई महिलाओं को तो थायराइड हो जाता है, उनकी बात नहीं कर रही हूँ जिनको थायराइड बीपी की प्रॉब्लम है, जिनकी नॉर्मल प्रेगनेंसी है, थायराइड नहीं है बट बहुत ज़्यादा बॉडी में पहले से वेट गेन हो गया है, पहले से गोलू मोलू दिख रहे हो, हाथ पैर फूल गए हैं, कमर कंधे कूले पहले से चौड़े हो गए हैं, तो उस केस में आपको लड़की होने के स्कोप ज़्यादा होते हैं। वहीं बेबी बॉय के टाइम पे आपकी जो बॉडी होती है जैसे प्रेगनेंसी से पहले थी वैसे ही रहती है, खाली पेट का ही आकार बाहर होता है, यानी कि जो बेबी बम्प होता है वही शेप से आपका फैट नज़र आता है, बाकी और कहीं फैट नज़र नहीं आता, यानी कि पीछे से आपको कोई भी नहीं कह सकता कि आप प्रेग्नेंट हो, और आगे से आपको हर कोई देख के बोल सकता है प्रेग्नेंट हो, यानी कि ऑब्वियस सी बात है प्रेग्नेंट महिला को देख के हर कोई समझ आता है कि आप प्रेग्नेंट हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आपका पेट बहुत ज़्यादा आगे की ओर है, बॉडी आपकी पतली है, तो लड़की होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और लड़का होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और लड़के के टाइम पे बॉडी में फैट इतना नहीं होता, कम होता है। लड़की के टाइम में बॉडी में बहुत ज़्यादा फैट होता है, बॉडी आपको पहले से लगेगी कि मैं गोलू मोलू हो गई हूँ, तो आपको लड़की होने के स्कोप ज़्यादा होते हैं। ये वीडियो देखिए आपके मन की क्यूरियोसिटी को कम करने के लिए मैंने आपके साथ शेयर की है, तो वीडियो को एंजॉय ले लीजिएगा, किसी गलत धारणा से वीडियो को मत देखिएगा। जो ये पांच symptom शेयर किए हैं मेरे केस में बिल्कुल सटीक थे और कई सब्सक्राइबर के साथ सटीक थे, इसलिए शेयर कर रही हूँ। बाकी मेरा चैनल देखिए, लिंग में भेदभाव नहीं करता, ना ही ये चीज़ मैं सिखाती हूँ। सिर्फ अपने वीडियोज़ में ना मैं आपसे अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ जो कि दोनों प्रेगनेंसी में मेरे साथ सेम थे। तो देखिए लिंग का परीक्षण करना करवाना ये भी कानूनी अपराध है, कानूनी जुर्म है। जो भी ये करता है या करवाता है उन दोनों को जेल हो सकती है, सज़ा हो सकती है, तो इन चीज़ों से बचे।
आज की डेट में लड़की लड़का दोनों एक ही हैं, एक समान उसे अधिकार दे, एक समान प्यार दे, क्योंकि दोनों एक ही हैं। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को जितना हो सके गर्भवती महिलाओं के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलती हूँ किसी नए टॉपिक में किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।